सूअ में कुछ बताईए मैं काश्यपूर उत्रकंड से रहने वाला हूँ काश्रयपुर उत्रखंड क equivih से की मैंने 90% से ज्यादा मार्ट किये थे आज की जम्हाने में तो 90% बड़ा कॉमन सी बात है उस टाइम पे मैं पहला स्टूडेंट था अपने कॉलेज का अपने जिले का जिसने 90% से ज्यादा मार्ट कलेक्ट किये थे उसके बाद फिर मैंने MBBS के में मैं mathematics बहुत पसंद करता था लेकि मेरे फादर चाहते थे कि आप mathematics की जगे MBBS के लिए तैयारी करो तो फिर मैंने MBBS के लिए exam दिया और क्योंकि उन्हें लगता है कि बहुत noble profession है बहुत destructive profession है तो खेर मैंने उसका exam दिया मुझे KGMC लखना मिल गया one of the best colleges in India उसके बाद फिर मैंने MS orthopedics के लिए ट्राइ किया मुझे MS orthopedics मिल गई और फिर उसके बाद करीब 25 साल हो गए मुझे practice करते हुए and this is my journey of life मैं मुरादाबाद medical college में assistant professor भी रहा मैं गंगाराम सर गंगाराम hospital न्यू डेली में consultant भी रहा इस तरह यही मेरी journey है life तो सर आपको कब एसास मैं मैंने आपको बताया ना कि मुझे mathematics बहुत पसंद है mathematics मुझे इतनी पसंद है आज भी मैं deadly fan हूं mathematics का और हुआ क्या कि जब मैं orthopedics में मेरी पहली posting लगी तो मुझे महसूस हुआ कि यह तो एक और एक 11 है बिल्कुल orthopedics was like mathematics सो उसी दिन से मैंने महसूस किया कि मुझे orthopedics म नहीं जाना है मुझे orthopedics ही करते हैं और सर अपनी फामिली background के बारे में कुछ बताई है है हम लोग एक joint family में रहते हैं मैं अपने parents के साथ मेरे दो ब्रदर है एक elder brother है यंगर ब्रदर है और सब तीनों ही लोग हम एक ही घर में एक ही साथ सब साथ में रहते हैं मेरे फादर क अपना सौ साल पुराना कपड़े का business है जबकि मेरे फादर बहुत educated नहीं है वो इंटर किये हुए है लेकिन उस दिल उन्होंने अपने बच्छों को अच्छे से education मिलाए मेरे बड़े ब्रदर pathologist है उनकी wife radiologist है मेरी wife physiotherapist है hospital administration देखती है छोटा भाई है वो अपना Raymond shop उसकी इसमें आपकी क्या विशेश्चता है मैं मैं ना सबसे ज्यादा मुझे और्थोपेडिक्स में वैसे तो सभी कुछ अच्छा लगता है और्थोपेडिक्स ही अच्छी लगती है लेकिन सबसे ज्यादा मुझे neglected trauma पसंदे मुझे पुराने बिगड़े केस जो पुराने cases जो बोन सेक्टर्स हैं या फिर पहलवान जिसको हड़ी हड़ी वड़ी हड़ी वाले कहते हैं वो लोग जो खराब कर देते हैं कि उन्हें केस को करके मुझे बहुत satisfaction मिलता है बहुत मतलब I feel satisfied I feel मैं आज आज मैंने कुछ अच्छा काम किया और इसके अलावा मैं joint replacement मेरा दूसर करता होगा जी सबसे बड़ा कारण मैडम है हमारा lifestyle हम अपने lifestyle में सभी चीजों के लिए टाइम देते हैं अमोन आप लोगों से सुनेंगे मैं यार बहुत busy का मतलब क्या है busy मतलब priorities है आप किस चीज को कितनी priority देते हो basically हम अपनी life में अपनी exercise के लिए अपनी healthy living के लिए कोई time देना चाहते हम अपने fun के लिए movie देखने के लिए 3 घंटे spare कर लेंगे picnic मनाने के लिए spare कर लेंगे लेकिन अपनी life के लिए time देते और दूसरा most important factor है हमारी diet तो हम अपनी diet के ध्यान में रखते हैं तो ये दो factor अगर आदमी ध्यान रखे मेरा simple funda है कि एग घंटा exercise करो दिन में daily अपने शरीर को दो और दो glass दूद दो कटोरी दाल दो कटोरी हरी सब्जी दो एग ये दिन भर में जरू खाओ इसके बाद अगर कुछ बेट में जगे बज़ जा है तो खाओ चाहे unhealthy खाओ healthy खाओ this is sufficient अगर इतना daily आप खाओगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई जरूरत ने पड़ेगी मैं अपने patients को यही सला देता हूँ और patient बहुत healthy रह जी सर जैसी हमने बहुत बार सुनाया और देखा भी यह कि जैसी जो व्रेद होते हैं वो बात्रूम में गिर जाते हैं और उनके कुले में fracture हो जाता है तो इसका क्या कारण हो सकता है मैडम इसका कारण भी यही पिछले सवाल से related है कि उनकी हड़ियों में calcium की कमी हो जाने की विज़े से diet proper ना लेने की हेल्दी lifestyle ना होने की विज़े से smoking tobacco alcohol जाते लेने की विज़े से उनकी हड़ियां कमजोर हो जाते हैं जिसकी विज़े से osteoporosis नाम की problem हो जाती है या ladies में patient गिरता है और उसकी हटी fracture हो सकती है और सर जैसे कि हर साल पाच लाग से जादा knee replacement के होते हैं operation और लोग को डरते भी हैं कि वो knee replacement जो है वो करवाएं या फिर ना करवाएं तो आप बताईए दर्शक को कि उनको मतलब knee replacement करवाना चाहिए या फिर इसमें कोई खत्रा है या फ अच्छी सरद्री है बहुत रिजल्ट गिविंग सरद्री है बहुत अच्छे रिजल्ट है इन माइप्रेक्टिस दो तीन चीजे important है आपने कब कराई किस से कराई कितना experience सरद्री से कराई यह बहुत important है आपको मैंने आज सला दी आप 10 साल बात कराते हैं तो उसका result सरद्री डॉक्टर सला दे रहा है कि अब आपको नहीं replacement की आवश्यक्ता है तो आप अगर तब कराएंगे जिसकी life अपनी 20 से 25 साल है तो आपकी rest of the remaining life में आप अच्छे comfortable रहोगे result अच्छा आएगा पूरा range of movement आता patient बढ़िया चलता है patient pain free हो जाता है लेकिन आपने time पे करागे आपने 60 पे उसमें कहा कि नहीं मैं अभी नहीं कराऊंगा अभी मेरा मन नहीं है फिर 72 पे जब वो ना तो उसकी physical fitness रही operation की ना पूटना इस काबिल रहा कि उसमें replacement करके result दिया जा सके उसने operation कराया तब वो result आई नहीं सकता तो इसलिए समय से कराई जाने पे बहु अच्छे आई शूड डिकमेंट और 60 प्लस को जिसको आपका डॉक्टर सला दे यह असेस्मेंट डॉक्टर का है यह डिसीजन डिसीजन आपका है लेकिन सजेशन और असेस्मेंट डॉक्टर आशा करते हैं सर्की आपकी यह बाते सुनके ज़रूर लोग नहीं रिप्लेस्मेंट करवाएं और सर्क हमारा लास्ट कोशिन यह है कि जैसे की क्रोना बढ़ता जा रहा है उमिक्रॉन वेरियंट भी आ चुका है तीसरी लहर की भी संभाब ना है तो ऐसा हेल्ट के एक्सप हैं भीड़भाली जगे पे ना रहे हाथ और अच्छे से सावंचे दोई या सैनिटाइस करते रहें और यह सब चीज़े अगर आप ध्यान लखोगे तो कोविड आप इस कॉमन फ्लू बट दे थिंग इस कि हमारा समाज इस बात के लिए त्यार रहे हमारा समाज तो ना तो शादिया करने से रुक रहा चलिए शादिया करनी है जरूरी है वही दो साल हो गए और दूसरी बात वैक्सिनेशन नहीं लगवा रहे हैं लोग वैक्सिनेशन नहीं करवा रहे हैं यह सब चीजे फॉलो करिए तो उमीद करता हूं कुछ नहीं होगा सब अच्छे से निकल जाएगा लहर आएगी जरूर और जो लोग हाई हाई रिस्क केसे हैं जिने डाइविटीज है मोटापा है लट पिशर है वो लोग समय से ट्रीटमेंट ले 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 इग्दम से अपने डॉक्टर को कंसर्ड करें जहां उन्हें फीवर हो जहां उन्हें कोई खासी या ऐसे कोई भी सिम्टम हो अन्रिलेटेट सिम्टम हो तुरन डॉक्टर को संपर करें और वैक्सीन जरूर लें उमीद करते हैं अच्छे रिजल्ट रहेंगे किश्वर ने चाहा सबका स्वास अच्छा रहेगा जी सर्थ हैंक्यू सर्थ इत्ती धन्या मतलब इत्ती जानकारी देनी के आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपसे फिर मिलेंगे एक नए और अलग मुद्दे के साथ और अगर आपको किसी को भी हमारे जो वीवर्स हैं अगर उनको हट्टियों से संबंदित प्रॉप्रम है तो आप जरूर चाहिए इंडिया टॉप डॉक्टर की वेबसाइट में और डॉक्टर अगरवार के लिए आप अपनी बुकिंग्स भी करवा सकते हैं थैंक यू सर्व थैंक यू मैम थैंक यू एरिवर्स गुड़ इसी के साथ मैं मांसी रावत आप सबसे लेती हूं विदा अगरी बार फिर मिलेंगे एक नए किस्ते और एक नए डॉक्टर के स आप